हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं नीलम, BrijNeel Family चैनल में आपका स्वागत है। वैसे तिल का तो यूज़ हम अलग-अलग तरह से करते हैं, चाहे तो उसे लड्डू बनाएँ या और भी चीज़ें तिल के बहुत से बनती हैं, मगर आज मैं आपको तिल का ऐसा लड्डू बनाना बताऊंगी जिसे आप बिल्कुल भी ताकत लगाए बिना ही बहुत ही आसानी से इसे खा सकते हैं। और चलिए तो फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ 200 ग्राम मैंने तिल लिया था, जिसे धीमी आंच पे इसे रोस्ट कर लेंगे। और हाँ, ब्लैक तिल में अब पता तो चल नहीं पाता है कि किस तरह से ये रोस्ट हो रहा है, या तो तिल थोड़े से फूल जाते हैं या फिर इन्हें आप हाथ से इस तरह से तोड़ के देख सकते हैं। अब देखिए तिल भी अच्छे से भुन गया था, तो इसे ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे। और जब तिल अब ठंडा हो जाता है तब इसे <laughs> मिक्सी में, मैंने मिक्सी के जार में निकाल लिया था और इसे बस मिक्सी में एक या दो बार ही इसे हल्का सा चलाना है। बस ये देखिए तिल बिल्कुल महीन ना पिसे, थोड़े से दरदरा जैसा वैसा ही रहे, क्योंकि बिल्कुल यहाँ पे अगर पिस जाएगा तिल तो टेस्ट उस तरह से नहीं आएगा। अब चलिए इसे निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन में। और ये मेथड काफ़ी इजी मेथड है, आप इसमें चाहे तो तिल को मतलब भून के भी रख सकते हैं, आप इसे अभी या बाद में भी बना सकते हैं। अब यहाँ देखिए गुड़ मैंने लिया है एक कटोरी के लमसम, यानी कि 100 ग्राम या 150 ग्राम तक के होगा। और हाँ, ये गुड़ देखिए थोड़ा सा सॉफ्ट गुड़ है जिसे मैंने लिया है। अगर आपके पास हाँ जो थोड़े से हार्ड हो तो उसे आप कद्दूकस कर लीजिएगा। अब ये गुड़ है, जब इन्हें अच्छे से तिल में बिल्कुल मिक्स करेंगे। और इस लड्डू को बनाने का सबसे एक यही आसानी है इसमें कि आप तिल को रोस्ट करके रख सकते हैं और जब मन आया तब थोड़ा सा तिल आपने ग्राइंड किया और गुड़ मिलाया और ये लड्डू आसानी से बन जाएंगे। अब देखिए इसी तरह से ही थोड़ा सा समय लगता है मिलाने में गुड़ को और तिल को। अब मिल गया है आसानी से, देखिए बहुत आसानी से मिल जाता है। और कुछ नहीं, बस आप इन्हें सबको इकट्ठा करिए और <laughs> इसके लड्डू बनाते जाइए। वैसे काले तिल की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो आप मार्केट से हम लोग ख़रीद के लाते हैं वो लड्डू जो टूटते नहीं हैं। सबसे बड़ी दिक्कत इस लड्डू में यही होता है कि ये तोड़ते जैसे लगता है कि बिल्कुल <laughs> बहुत ही ताकत लगा के हम उसे तोड़ के खा रहे हैं। तो इस लड्डू में बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, बिल्कुल ही आसानी से ये टूट जाते हैं और आपको यकीन मानिए टेस्ट में भी कोई अंतर नहीं आता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये देखिए बिल्कुल ही आसानी से ये अच्छे से टूट रहा है। और हाँ, टूटने के बाद आप इसे अच्छे से जोड़ भी सकते हैं दोबारा। ये देखिए दोबारा जुड़ भी गए हैं ये। तो इसी तरह से आप ये बनाइए लड्डू और एंजॉय कीजिए बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट से काले तिल के लड्डू।
अब काले तिल के तो लड्डू बन के तैयार हो गए हैं, तो चलिए अब सफ़ेद तिल वाले भी लड्डू बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये 250 ग्राम तक के तिल लिया है। अब इसे भी धीमी आंच पे बिल्कुल रोस्ट कर लेंगे। और हाँ, सफ़ेद तिल तो आसानी से पता चल जाता है जब आप रोस्ट करते हैं, क्योंकि एक उसका एक हल्का सा कलर भी चेंज हो जाता है और ये थोड़े से फूल जाते हैं। तो देखिए उसी तरह से ये तिल बिल्कुल हो गया है, अच्छे से थोड़ा सा फूल भी गया है। और अब तिल को चलिए निकाल लेते हैं ठंडा होने के लिए। अब जब तिल ठंडा हो जाए तो इन जो तिल के मैं यहाँ पे लड्डू बनाऊंगी सफ़ेद तिल के, इन्हें मैं दो तरह से बना बनाऊंगी। एक जो बिल्कुल सॉफ्ट वाले और दूसरा एक हार्ड वाला जो होता है जो तिल। तो मैंने इसे दो भागों में डिवाइड कर लिया था। तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले पहले हार्ड वाले बनाना शुरू करते हैं तिल के लड्डू। तो यहाँ पे कढ़ाई अच्छे से गर्म हो गई थी और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, मतलब एक या दो चम्मच ही ऐड करेंगे पानी, ताकि इसमें जो गुड़ हम डालेंगे तो वो चिपके नहीं। और अब जो इसमें गुड़ ऐड करेंगे, और गुड़ की क्वांटिटी यहाँ पे तिल से थोड़ा सा ही कम लेंगे, ज़्यादा कम नहीं लेंगे, वरना तो लड्डू फिर अच्छे से बंधेंगे नहीं। तो गुड़ को भी अब यहाँ पे लो फ्लेम पे, लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे मेल्ट कर लेंगे। और इसमें आधा चम्मच मैंने यहाँ पे देसी घी का यूज़ किया है। अब देसी घी भी अच्छे से इसमें बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाती है। तो फिर लड्डू में कहते हैं एक हल्का सा एक घी का फ्लेवर भी आता है, तो काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। अब यहाँ पे जो तिल है उसे भी ऐड करके इसे अच्छे से बिल्कुल मिक्स कर लेते हैं। गुड़ के साथ तिल बिल्कुल अच्छे से जब देखिए मिल जाता है तब इसे निकाल लेंगे एक बर्तन में। और हाँ, ये इस तिल को बनाने वक्त आपको जो है अपने हाथ बहुत तेज़ी से चलाने होंगे, क्योंकि अगर ये ठंडा हो जाता है तो जो है थोड़ी-सी दिक्कत हो जाती है, मतलब लड्डू फिर बंधेंगे नहीं। तो यहाँ पे गरम-गरम में ही इसे अच्छे से मैंने और मिक्स कर लिया था और थोड़ा-सा हाथ में पानी लगा के जल्दी-जल्दी से लड्डू ये बना लेंगे। और हाँ, आप इसे घर में ही बहुत ही आसानी से मात्र दो इंग्रेडिएंट से देखिए कितने ही अच्छे से घर में लड्डू बन जाता है और मतलब मेहनत भी नहीं लगेगी और फटाफट से लड्डू सारे देखिए मेरे बन के तैयार हो गए थे। और <laughs> ये लड्डू बहुत ही अच्छे और क्रिस्पी बने थे। तो देखिए ये अब इसे तो तोड़ नहीं सकते क्योंकि ये तो हार्ड हो जाते हैं अच्छे से। तो ये भी लड्डू बन के तैयार है। तो चलिए अब आपको सॉफ्ट वाले भी लड्डू बनाना बताती हूँ, जो मैंने आधा तिल निकाल के रखा था। तो उसमें भी मैंने तिल के हिसाब से ही गुड़ लिया है। और <laughs> तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। अब जो तिल को रोस्ट करके रखा था उसे ग्राइंडर में निकाल लेंगे, यानी मिक्सी के ग्राइंडर में थोड़ा-सा इसे चला लेंगे। कम से कम इसे एक बार ही, एक या दो बार ही इसे रोक-रोक के मिक्सी को चलाएंगे। और देखिए ये अच्छे से ग्राइंड हो गया है और मतलब दरदरा सा ही पीसेंगे, जैसे ब्लैक वाला तिल का बनाया था सेम वैसे ही इसमें प्रोसेस करना है। तो अब इसे भी दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। तो चलिए इसे भी अब मिक्स करते हैं, जो गुड़ रखा है उसे ऐड करेंगे। आप इसमें गुड़ अपने हिसाब से भी थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं, मगर हाँ गुड़ को मिलाते मिलाते आप ये आ, मतलब पता चल जाता है कि इसमें कितना गुड़ चाहिए, क्योंकि जब एक लड्डू की तरह ये बंधने लगे तभी समझिए कि अब इसमें गुड़ और नहीं चाहिए। और बहुत ज़्यादा गुड़ होने पर भी फिर मीठा लगता है बहुत ज़्यादा, तो इस हिसाब से से ही गुड़ मिलाएंगे। और हाँ, गुड़ तो ये जब तक के मिक्स हो रहा है तो हाँ आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर किया नहीं है तो। देखिए इसी तरह से गुड़ और तिल बहुत ही अच्छे से पूरा मिल गए हैं और इसे भी आसानी से बिल्कुल लड्डू बन जाते हैं। इसके भी जो आप घर में लड्डू बनाते हैं वो बिल्कुल देखिए आसानी से बिल्कुल आप बन भी जा रहे हैं और सॉफ्ट भी हैं, क्योंकि मार्केट के जो तिल के लड्डू मिलते हैं वो थोड़े से हार्ड होते हैं। तो इसी तरह से घर में ही बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट से अच्छे से लड्डू बनाइए। और मैंने आपसे दोनों ही तरीके से लड्डू बनाना बताया है, हार्ड वाला भी और सॉफ्ट वाला भी। तो देखिए सारे लड्डू भी बन के तैयार हो गए हैं और अब इसे आप तोड़ के देखिए तो बिल्कुल आसानी से ये टूट जाता है। और <laughs> आप एक बार इसे बना के ज़रूर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी ये लड्डू लगते हैं। तो चलिए तिल के तो लड्डू बन गए हैं और अब बनाना स्टार्ट करते हैं लास्ट में गुड़ और मुरमुरे के लड्डू। तो यहाँ पे मुरमुरे मैंने थोड़े से ज़्यादा लिया है, मतलब बड़े कटोरे में है ये, और गुड़ उसी हिसाब से कम से कम 200 ग्राम तक के गुड़ है। और हाँ, यहाँ पे मुरमुरे यानी कि लैया, हमारे यहाँ यूपी में इसे लैया कहते हैं। देखिए बिल्कुल ही ये क्रिस्पी होना चाहिए। तो अब यहाँ पे गुड़ को मेल्ट कर लेते हैं, बिल्कुल हल्का सा एक दो चम्मच ही पानी डालेंगे। अब गुड़ यहाँ पे जब अच्छे से बिल्कुल मेल्ट हो गई है तो कुछ नहीं, अब इसे चेक करते का भी तरीका मैं आपको आगे दिखाती हूँ कि किस तरह से गुड़ बिल्कुल तैयार हो जाता है। तो पाँच से पाँच मिनट या छः सात मिनट गुड़ पकने के बाद ये देखिए इस तरह से हार्ड हो जाता है। जब पानी में डालेंगे तो एक जगह ये पूरा कलेक्ट हो जाता है, तो बिल्कुल समझिए कि गुड़ भी अब तैयार है। तो इसमें अब मुरमुरे को ऐड कर देंगे और मुरमुरे को ऐड करने के बाद इसे अच्छे से पूरा मिक्स कर लेंगे कि हर तरह से मुरमुरे पे गुड़ की कोटिंग हो जाए। अब तो इसी तरह से सारे मुरमुरे को देखिए मैंने मिक्स कर लिया था और अब इसे निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन में, जिसमें थोड़ा सा ऑयल लगा हुआ बर्तन रहेगा। अब इसे भी निकालने के बाद फटाफट से इसके लड्डू बनाना है, क्योंकि ये भी अगर ठंडा हो जाता है तो जल्दी से ये बनता नहीं है। अब मैंने हाथों पे थोड़ा सा पानी लगा लिया था और जल्दी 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 से गुड़ के सारे लड्डू भी ये गुड़ और मुरमुरे के लड्डू बना लिए थे। और देखिए बहुत ही आसानी से बिल्कुल बन जाते हैं। हाथों पे पानी लगा लेने से इसकी थोड़ा सा इसे सहन करने की भी क्षमता हो जाती है। और इसी तरह से देखिए ये सारे लड्डू बन के तैयार हो गए हैं। तो I hope आपको ये लड्डू बनाने के आसान तरीके पसंद आए होंगे। सो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.